Hello everyone, welcome back to your channel Treasure of Knowledge. तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम प्रैक्टिस करेंगे english grammar के प्रीपोजिशन की, जो कि सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो बच्चों देखिए, हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल है the book is blank space the table. Option हमारे सामने एट, इन, ऑन, अपॉन। तो जानते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑन। जी हाँ, the book is on the table, यानी कि बुक टेबल पर है। अब यहाँ पर ऑन क्यों लगेगा समझ लीजिए। देखिए, ऑन का यूज़ हम इसलिए करेंगे कि जब कोई चीज़ किसी सरफेस पर होती है और उससे मिलकर यानी कि उसको टच कर रही होती है तो वहाँ पर हम ऑन का यूज़ करते हैं। तो बुक जो है वो टेबल के ऊपर है, यानी कि बुक जो है वो टेबल को टच कर रही है, इसलिए हम यहाँ पे ऑन का यूज़ कर रहे हैं। तो the book is on the table, ठीक है। तो इस बात को आप याद रखिएगा, यदि कोई चीज़ किसी सरफेस के ऊपर होती है, उसको टच कर रही होती है, स्पर्श कर रही होती है, तो वहाँ पर हम ऑन का यूज़ करते हैं। क्लियर है स्टूडेंट? इसलिए यहाँ पे ऑन राइट आंसर होगा। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ, जो कि सेकंड नंबर का है। He jumped blank space the well. इसमें हमारे सामने ऑप्शन है इनटू, इन, ऑन या फ्रॉम। अब देखिए बच्चों, इसका जो राइट आंसर होगा वो आप भी गेस कर सकते हैं। इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, he jumped into the well. यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो इनटू होगा। अब इनटू किस लिए आया? इनटू इसलिए आया क्योंकि यहाँ पर मूवमेंट किया जा रहा है। He jumped into the well, यानी कि वे कुएं में कूदा। जब कुएं में कूदा तो इसने मूवमेंट करा, इसी वजह से यहाँ पर हम इनटू का यूज़ करेंगे क्योंकि यहाँ पर ये क्रिया हो रही है, जंप यानी कि कूदना होता है, इसलिए राइट आंसर जो होगा इनटू का होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको इनटू लगा देना है क्योंकि जंप वर्ड जो यूज़ हो रहा है इससे ये क्लियर है कि यहाँ पर मूवमेंट किया जा रहा है नदी में, सॉरी नदी नहीं है, यहाँ पे वेल है, कुआं, तो कुएं में कूदा जा रहा है, तो यहाँ पर he jumped into the well right answer होगा, इनटू आपको यहाँ पे लगा देना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ, जो कि हमारा थर्ड नंबर का है। I am fond blank space music, of, from, with, in. तो बच्चों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑफ। जी हाँ, फॉन्ड के साथ ऑफ का यूज़ किया जाता है। I am fond of music, जिसका मतलब होता है शौकीन होना, मैं म्यूजिक का शौकीन हूँ, इसलिए यहाँ पे राइट आंसर ऑफ बिल्कुल सही है। तो ऑफ यहाँ पे आएगा, I am fond of music. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ, जो कि हमारा फोर नंबर का है। He prefers milk blank space tea. Option हमारे सामने इन टू, इन टू या फिर फ्रॉम। काफ़ी ज़्यादा एग्जाम्स में पूछा गया है, मोस्टली 10th और 12th के एग्जाम में ये क्वेश्चन तो आता ही है। ठीक है, he prefers milk blank space a tea. इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा टू। जी हाँ, he prefers milk to tea. अब टू क्यों आएगा ये भी जान लीजिए। टू इसलिए आएगा because यहाँ पे प्रेफर वर्ड का यूज़ हो रहा है और प्रेफर के साथ टू का यूज़ किया जाता है। इस बात को भी आप नोट कर लीजिए, प्रेफर के साथ टू का यूज़ होता है। तो he prefers milk to tea, यानी कि वे चाय से ज़्यादा मिल्क को लाइक करता है, वे चाय से ज़्यादा मिल्क को पसंद करता है। तो राइट आंसर यहाँ पे आपको टू लगाना है।
ठीक है ना बच्चों, समझ में आ रहा है? चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ, जो कि हमारा फिफ्थ नंबर का है। His uncle died blank space cancer, with, for, of, from. अब इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑफ। जी हाँ, of. His uncle died of cancer. Of इसलिए होगा because died के साथ ऑफ का यूज़ किया जाता है। पॉइंट टू बी नोटेड, इसको आप नोट कर लीजिए, लिख लीजिए। डाइड के साथ ऑफ का यूज़ होता है, यानी कि अगर किसी डिसीज से, किसी बीमारी से किसी पर्सन की डेथ हो जाती है तो हम डाइड वर्ड का यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे आपको ऑफ का यूज़ करना होता है। क्लियर है? इस वजह से यहाँ पे ऑफ आएगा, फ्रॉम नहीं आएगा। ठीक है, फ्रॉम नहीं आएगा, यहाँ पे ऑफ ही सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ, जो कि हमारा 6 नंबर का है। My friend has been suffering blank space fever for 2 days, 2 days है, ठीक है, विथ, फ्रॉम, फॉर, ऑफ। अब देखते हैं कि यहाँ पे क्या आएगा। My friend has been suffering fever for 2 days. तो बच्चों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका फ्रॉम। जी हाँ, my friend has been suffering from fever for 2 days, यानी कि मेरे दोस्त को 2 दिन से बुखार आ रहा है, यानी कि मेरा दोस्त 2 दिन से बुखार से पीड़ित है। ठीक है, तो अब फ्रॉम इसलिए आया because यहाँ पे सफ़र वाली बात चल रही है। तो रूल ये कहता है कि अगर कोई पर्सन किसी डिसीज़ से यानी कि किसी बीमारी से सफ़र है, पीड़ित है, तो हमें ऑफ का यूज़ ना करके फ्रॉम का यूज़ करना होता है। याद रखिएगा, जब भी कोई बीमार है और वो किसी बीमारी से बीमार है तो वहाँ पर आपको फ्रॉम का यूज़ करना है। अब बीमार बीमारी से ही होगा तो आपको वहाँ पर फ्रॉम का यूज़ करना है उस डिसीज़ के नेम के बिफोर। ठीक है, तो सफ़र, सफरिंग, सफ़र, सफ़र जो भी आए उसके साथ फ्रॉम का यूज़ होता है। ठीक है, डाइट के साथ ऑफ लगता है, बाकी सफ़र के साथ फ्रॉम का यूज़ होता है, तो यहाँ पे आपको फ्रॉम यूज़ करना है। ठीक है, इसलिए फ्रॉम आएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। He was born 1985, on, in, at, into. अब देखिए यहाँ पर सन दी जा रही है। अब सन क्या दी जा रही है, 1985। तो सन के बिफोर हम यूज़ करते हैं इन। जी हाँ, अगर डेट दी गई होती तो रूल बदल जाता, वहाँ पे ऑन लग जाता। He was born in 1985, यानी कि उसका जन्म 1985 में हुआ था। राइट आंसर यहाँ पे इन आएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा, इन मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे इन इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पर सन दी जा रही है। ठीक है, सन के साथ अगर माह यानी मंथ का नेम भी अगर दिया होता है तो भी फिर इन आता है। ठीक है, अगर मंथ का नेम होता तो भी इन आता। फिलहाल इन इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं। Distribute this books the students, against, of, between, among. यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा अमंग। जी हाँ, distribute this books among the students, in books को स्टूडेंट्स के बीच में बांट दो। तो देखो भाई, यहाँ पे स्टूडेंट्स प्लूरल वर्ड है और दो से ज़्यादा पर्सन या थिंग्स के बारे में हम बात करें तो वहाँ पे अमंग लगाते हैं, और बिटवीन का यूज़ करते हैं ओनली टू पर्सन या टू थिंग्स के लिए। दो व्यक्ति या वस्तु के बीच की बात को बताने के लिए बिटवीन लगता है और दो से ज़्यादा के लिए अमंग लगता है, इसलिए यहाँ पे अमंग आएगा। अगर कोई वर्ड प्लूरल आता है तो भी आपको अमंग लगा देना है।
आ जाते हैं हम 9 नंबर पे, he is standing Sahil and Anil. अब यहाँ पे देखिए दो नाम आ गए, एक नाम साहिल है, दूसरा नाम अनिल है। He is standing, वे खड़ा हुआ है। अब किसके बीच में खड़ा हुआ है? साहिल और अनिल के बीच में खड़ा हुआ है। दो नाम है तो यहाँ पर आप बिटवीन यूज़ कर लीजिए, ठीक है। दो नामों के लिए हम बिटवीन का यूज़ करते हैं। पर्सन्स भी हो सकते हैं, थिंग्स भी हो सकती हैं। तो इस बात को आप याद रखिएगा, दो वस्तुओं या दो व्यक्तियों के बीच की बात को बताने के लिए बिटवीन लगाते हैं, और दो से ज़्यादा यानी कि मोर देन टू, तो दो से ज़्यादा के लिए फिर अमंग लगता है। 10 नंबर पे, what is the time your watch, तो यहाँ पे हमें यूज़ करना है बाय, बाय your watch होता है। What is the time by your watch, तो इस सेंटेंस में बाय आएगा। 11 नंबर पे, he is sitting the classroom, तो यहाँ पे आपको इन लगा देना है। He is sitting in the classroom, मतलब कि वह क्लासरूम में बैठा हुआ है, ऑलरेडी क्लास में ही है, तो इन लगा दीजिए, he is sitting in the classroom. 12 number पे आ जाते हैं, they have been playing here morning. Morning, अब ऑप्शन हमारे सामने फॉर, सिंस, ऑन, इन। तो मॉर्निंग, अब मॉर्निंग क्या है भाई? पार्ट्स ऑफ डे, तो पार्ट्स ऑफ डे यानी कि सर्टेन है, तो पार्ट्स ऑफ डे के बिफोर हमें यूज़ करना होता है सिंस। जी हाँ, दिन के भाग। अब दिन के भाग मॉर्निंग है, इवनिंग है, मिडनाइट है, नून है, वहाँ सभी में हमें सिंस लगाना होता है। They have been playing here since morning, मतलब कि वे यहाँ पर सुबह से खेल रहे हैं। कब से खेल रहे हैं? सुबह से खेल रहे हैं, तो यहाँ पर आपको सिंस का यूज़ करना है, because morning के पहले सिंस ही आता है, ठीक है। They have been playing here since morning, तो यहाँ पे आपको सिंस यूज़ करना है, ठीक है। मॉर्निंग इवनिंग के पहले सिंस आता है। He is afraid dogs, तो अफ्रेड के साथ ऑफ का यूज़ होता है, अफ्रेड ऑफ होता है यानी कि भयभीत होना। He is afraid of dogs, मतलब कि वो डॉग से डरता है, भयभीत होता है। अफ्रेड के साथ ऑफ लगाना है। अब आगे बढ़ते हैं 40 नंबर पे, we went to Kashmir April, तो April in, on, at, into. अब देखिए नेम ऑफ मंथ है, तो नेम ऑफ मंथ के बिफोर भी हमें इन का यूज़ करना है, ऑन नहीं आएगा। ऑन तब आता जब यहाँ पर डेट दी गई होती। जी हाँ, अगर अप्रैल के बिफोर यहाँ पर फर्स्ट सेकंड कोई भी डेट दी गई होती तो वहाँ पे ऑन लग जाता, लेकिन यहाँ पर डेट नहीं दी है, ओनली मंथ का नेम लिखा है, तो आप इन लगा दीजिएगा। पॉइंट टू बी नोटेड कि ईयर आती है, मंथ का नेम आता है, तो वहाँ पर इन लगता है, तो इन यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं 15 नंबर पे, ये आपका 15 नंबर का एग्जाम्पल है, he will go to school Monday. अब देखिए दिन का नाम आ गया, तो इसके पहले आपको लगाना है on Monday. Name of days, दिन के नाम के बिफोर ऑन लगता है। He will go to school on Monday, तो संडे, मंडे, ट्यूसडे जो भी हमारे डेज हैं इनके नेम के बिफोर हमें ऑन लगाना है, तो दिनों के नाम के पहले ऑन लगता है, ठीक है। ऑन यहाँ पे आएगा।
अब देखते हैं 16 number, we have been studying 3 hours। अब 3 आवर्स अनसर्टेन टाइम है, यानी कि ड्यूरेशन बताया जा रहा है। यहाँ पे हमें ड्यूरेशन बताया जा रहा है, अवधि बताई जा रही है, तो यहाँ पर आप लगा दीजिए 4। अनसर्टेन टाइम है, ड्यूरेशन है, इसलिए हमें 4 लगाना है। फॉर 3 आवर्स, मतलब कि we have been studying for 3 hours, हम 3 घंटे से अध्ययन कर रहे हैं, 4 आएगा। 17, I am good English, तो गुड के साथ एट का यूज़ होता है, तो I am good at English, यहाँ पे आपको एट लगाना है because good के साथ एट लगता है। गुड एट इंग्लिश होगा, गुड इन इंग्लिश नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं 18 नंबर पे, the train stops all the station, तो यहाँ पर हमें एट का यूज़ करना है because public places के लिए, प्लेटफॉर्म के लिए, स्टेशन के लिए एट लगता है। The train stops all the station, train सभी स्टेशन पर रुकती है, एट बिल्कुल सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं 19 नंबर पे, she cut her finger knife, यहाँ पे जो आएगा with, she cut her finger with a knife, मतलब कि उसने अपनी फिंगर को नाइफ से काट ली, तो यहाँ पे विथ आएगा। तो अगर कोई पर्सन किसी चीज़ को होल्ड करके, क्या करके, होल्ड करके कोई भी वस्तु है, इंस्ट्रूमेंट है, वेपन है, कोई काम करता है, कोई वर्क करता है, तो फिर हमें वहाँ पे विथ लगाना है। और कोई काम किसी पर्सन के द्वारा खुद किया जाता है, सेल्फ किया जाता है, तो वहाँ पर फिर बाय लगता है, जैसे कि पैसिव वॉइस में होता है। तो यहाँ पर नाइफ़ है, अब नाइफ़ को पकड़ के, नाइफ़ को होल्ड करके कोई काम किया जाएगा, तो हम यहाँ पर विथ का यूज़ करेंगे, ठीक है। She cut her finger with a knife, ठीक है। I think आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं लास्ट एग्जाम्पल जो कि 20 नंबर का है। Mumbai is bigger Indore, compare किया जा रहा है मुंबई का इंदौर से, यानी कि कंपेरेटिव डिग्री है, तो यहाँ पे आएगा then, comparative degree में then use होता है कंपेरेटिव डिग्री के बाद। तो Mumbai is bigger than Indore, यानी कि मुंबई इंदौर से बड़ा है, क्योंकि इंदौर को मिनी बॉम्बे कहा जाता है। तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा then, ठीक है, because बिगर के साथ हमें यहाँ पे then लगाना होगा। कंपेयर किया जा रहा है मुंबई का इंदौर से, तो कंपेरेटिव डिग्री के बाद then लगता है। तो बच्चों ये था पूरा सेट जिसमें 20 क्वेश्चंस मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करा दिए हैं। बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, सेलेक्टेड क्वेश्चन थे जो आपके लिए निकाले हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, या क्लास 5th 6th से लेकर 12th तक के हर क्लास के स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि जो क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो बच्चों वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा, और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, यदि आपको इसकी PDF चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको यहीं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ मैं आपको इसकी PDF provide करा दूंगा, जिससे कि आप इसकी प्रैक्टिस खुद भी कर सकते हैं, ठीक है। बिना फिल करी हुई PDF आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी ये इस तरह से, और इसकी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। तो देखते रहिए, सीखते रहिए। Thanks for watching.